Good morning student, अभी आप लोग English की class में हैं चिक है, English में आप लोग अभी हर एक letter से word बनाना सीख रहे हैं ना सभी letter से एक एक word बनाना आना आप लोग सीख रहे हैं सभी को पॉपि में write भी करना है और learn भी करना है तो चलिए देखते हैं आज उन्मोग का क्या है, कौन सा letter है Grabs means अंगूर, अंगूर आप लोग खाते हैं ना, किस कलर का होता है अंगूर, अंगूर होता है, ग्रीन कलर का होता है ना, आप लोग खाते हैं, कभी-कभी खटते हैं अंगूर लिए अपनों को बिल जाते हैं, और मिठा होता है, अंगूर कैसा होता है, मिठा होता है, S for head Head means topi Topi आप लोग पहनते हैं अनेक तरह की topi या होती है जैसे ठंड में अलग topi और गर्मी में अलग topi गर्मी में हम लोग सिर्फ क्या पूपर वाला topi पहनते हैं और ठंड में जैसा पहनते हैं उलें topi पहनते हैं आप लोग तो चलिए देखते हैं G for grabs Grabs का क्या spelling होगा G R A P E S Grabs Grabs means अंगूर आप लोग में सब कॉपी में इसको राइट किजिए रहा G R A P E S Grabs Grabs means अंगूर चलिए हाट का लिए रहा H A T Hat Hat means टोपी तो ये दोनों पहर आप लोगों को कॉपी में राइज करना है Grabs और Hat Grabs means अंगूर and means टोपी तो आप लोगों को ये वर्ण जाएगा आप लोगो कॉपी में राइट करना है और वर्ण एस्पेलिंग के साथ लर्ण करना है अंगूर